So hey what's up guys कैसा आप सभी? सो, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं सैमसंग के one U I six point zero based on Android 14 का बीटा फ़र्स्ट अपडेट के बारे में। और यहाँ पर एक गुड न्यूज़ है वो सामने निकल के आ चुकी है जो मैंने आपको डेट बताई थी ना और पहले न्यूज़ है वो भी ये सामने निकल के आ रही थी कि आप लोगों को जुलाई मंथ के अंदर बीटा वन अपडेट है वो देखने को मिलेगा। अब उससे भी पहले ये जो अपडेट है वो आ सकता है तो कब तक ये जो अपडेट है वो रिलीज़ होगा इसके बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। प्लस आपका जो एक सबसे बड़ा डाउट है वो भी हम लोग इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं कि बीटा वन जो अपडेट है वो ओनली सैमसंग एस ट्वेंटी जो सीरीज़ है उसके लिए आने वाला है। तो जो S twenty two S twenty one जो सीरीज़ है और बाकी के जो नीचे वाले डिवाइस है ना, उनके अंदर आप लोगों को डायरेक्ट बीटा टू अपडेट मिलेगा या फिर बीटा वन और बीटा टू दोनों अपडेट मिलेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना और आप लोगों को अगर इसी तरीके की one U I six point zero update से रिलेटेड न्यूज़ है वो सबसे पहले चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को यहाँ पर ऑल पे प्रेस कर लेना। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो यार वीडियो को लाइक भी यहाँ पर कर सकते हो। सबसे पहले मैं आप लोगों को एक आर्टिकल है वो यहाँ पर दिखा देता हूँ, जिसके अंदर आप लोगों को पता चलता है कि यहाँ पर आपको 26 जुलाई को फोर बज के थर्टी मिनट के आसपास यहाँ पर एक जो लॉन्च इवेंट है गैलेक्सी फ्लिप फाइव और गैलेक्सी फोल्ड फाइव। सो ये जो दो स्मार्टफ़ोन है वो सैमसंग की तरफ़ से न्यूली यहाँ पर लॉन्च होने वाले हैं और इसी के अंदर आप लोगों को हो सकता है one U I six point zero based on Android 14 का बीटा वन अपडेट है, वो उसके साथ में देखने को मिल जाए। स्मार्टफ़ोन के अंदर तो अपडेट है, वो नहीं आएँगे। स्मार्टफ़ोन के अंदर मैं आपको बता देता हूँ, दोनों ही स्मार्टफ़ोन के अंदर one U I five point one का जो लेटेस्ट अपडेट है, वो आपको मिलेगा, जो कि बेस्ड ऑन एंड्रॉइड थर्टीन होगा। लेकिन इसके साथ में आप लोगों को जो टीजर है, वो देखने को मिल जाएगा one U I six point zero based on Android fourteen update का। हमेशा की तरह सैमसंग की तरफ़ से जो लॉन्च इवेंट यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया जाता है, उसी के साथ साथ आप लोगों को यहाँ पर वन यूआई का जो टीजर है ना, वो यहाँ पर मिल जाता है कि कौन कौन से आइकन चेंज होंगे या फिर कौन कौन से फीचर्स चेंज होंगे या फिर आप लोगों का जो कंट्रोल सेंटर है वो चेंज होगा या फिर नहीं। तो ये जितनी भी जो इन्फॉर्मेशन है वो हम लोगों को जो लॉन्च इवेंट है उस दिन यहाँ पर पता लग जाएगी। तो बेसिकली यहाँ पर कहने का मतलब यही है कि जुलाई का मंथ है वो अभी ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है और मिड आने वाला है और बस आप लोगों को ट्वेंटी जुलाई का वेट करना है। इस डेट के अंदर आप लोगों को पता लग जाएगा सैमसंग के कौन कौन से डिवाइस हैं जिनके अंदर आप लोगों को one U I six point zero का अपडेट मिलेगा और कौन कौन से नए फीचर्स हैं वो यहाँ पर ऐड होंगे। तो आप लोगों को ये वाली न्यूज़ कैसी लगी बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोगों को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लेना। मैं मिलता आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।